हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिन्दी व्याकरण में सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया को समझने वाले हैं। जिस क्रिया का प्रभाव उसके कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। सकर्मक क्रिया की पहचान हम कैसे करेंगे? पुलिस ने चोर को बहुत पीटा। यह वाक्य सकर्मक है या नहीं है, ये देखने के लिए हम क्रिया को क्या, किसे या किसको प्रश्न पूछेंगे और अगर इन तीनों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर हमें मिलता है तो यह सकर्मक क्रिया है। इसमें वर्ब है पीटा। हम पहला प्रश्न पूछते हैं, क्या पीटा? क्या इसका आंसर हमें मिलता है क्या? नहीं मिल रहा है। अब दूसरा पूछते हैं, किसे पीटा या किसको पीटा? तो इसका आंसर मिलता है चोर। तो चोर यह शब्द इसका कर्म है, तो यह वाक्य सकर्मक है। अब अकर्मक क्रिया देखते हैं। जिन क्रियाओं के साथ कर्म नहीं होता उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। सिंपल डेफिनेशन है, जिसमें ऑब्जेक्ट नहीं होता है उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं और जिनमें ऑब्जेक्ट होता है उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। हम पूरा दिन इधर उधर घूमते रहे। इस वाक्य में घूमते रहे यह क्रिया है। अब हम क्रिया को क्वेश्चन करते हैं, प्रश्न पूछते हैं, क्या घूमते रहे? क्या हमें आंसर मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है। वैसे ही हम किसे घूमते रहे या किसको घूमते रहे ये क्वेश्चन भी पूछते हैं और इसका भी आंसर हमें नहीं मिलता है। तो हमें तीनों भी प्रश्न का उत्तर नहीं मिला है, तो यहाँ अकर्मक क्रिया है। तो अकर्मक और सकर्मक क्रिया पहचानना बिल्कुल इजी है। इसमें हम क्रिया को मतलब वर्ब को क्या, किसे और किसको, ये तीन क्वेश्चन पूछेंगे और इनमें से किसी एक भी क्वेश्चन का आंसर अगर हमें मिलता है तो वो सकर्मक क्रिया है और अगर नहीं मिलता है तो अकर्मक क्रिया है। जो शब्द हमें उत्तर के रूप में मिलता है वो कर्म होता है। आज हम सहायक क्रिया समझने वाले हैं। सबसे पहले तो हम सहायक क्रिया की परिभाषा मतलब डेफिनेशन देखते हैं। किसी वाक्य में मुख्य क्रिया की सहायता करने वाले क्रियापद को सहायक क्रिया कहते हैं। सहायक क्रिया हमें क्या बताता है? तो उस वाक्य का काल मतलब उस सेंटेंस का टेंस बताता है। कभी-कभी सहायक क्रियाएं मतलब हेल्पिंग वर्ब एक होती है या एक से भी ज़्यादा हो सकती है। अगर हम सिंपल वर्ड्स में कहेंगे तो सहायक क्रिया क्या होती है? तो मुख्य क्रिया जो मेन क्रिया होती है, मेन वर्ब होता है, उसका मीनिंग और एक्सप्लेन करने वाला वर्ड होता है। अब हम इसके उदाहरण देखते हैं। बच्चा गेंद खेल रहा था। इस वाक्य में मुख्य क्रिया है खेल।
और सहायक क्रिया है रहा था। रहा था ये शब्द बताते हैं कि यह वाक्य अपूर्ण भूतकाल में है। इस वाक्य में दो सहायक क्रियाएं हैं, रहा और था। तो इन वाक्यों को जब हम ध्यान से देखते हैं तो यहाँ है, थे, है, है, चाहिए, है, ये सहायक क्रियाएं हैं और ये सभी सहायक क्रियाएं जो मेन क्रियाएं हैं जैसे पढ़ी, बैठे, जाना, आती, करनी, कर, इन मेन क्रियाओं के अर्थ को और ज़्यादा स्पष्ट करने में मदद करती हैं। हेलो स्टूडेंट्स, आज हम संयुक्त क्रिया क्या होते हैं ये समझते हैं। जब दो क्रिया मिलकर तीसरी नई क्रिया बनती है तो उस नई क्रिया को संयुक्त क्रिया कहते हैं। पहला उदाहरण है, रोजगार की तलाश में लोग शहर जाते हैं। इस वाक्य में दो क्रियाएं हैं, जाते और हैं। जाना का जाते हुआ है और होना का है हुआ है। तो जाना और होना, इन दोनों क्रियाओं को मिलकर एक नई क्रिया बनी है और वो है जाते हैं। हम सब ने गांधी जी के विषय में पढ़ा है। इस वाक्य में दो क्रियाएं हैं, पढ़ना और होना, और ये दो क्रियाएं एक साथ आकर एक नई क्रिया बनी है, वो है पढ़ा है। इन वाक्यों में जाते हैं, पढ़ा है, रहा था, लगी होगी, ये सभी क्रिया शब्द हैं, लेकिन ये क्रियाएं एक से ज़्यादा हैं तो ये संयुक्त क्रियाएं हैं। संयुक्त क्रिया में जो पहली क्रिया आती है वो मुख्य क्रिया होती है और जो दूसरी क्रिया होती है उसे रंजक क्रिया कहते हैं। रोजगार की तलाश में लोग शहर जाते हैं। इस वाक्य में जाते यह मुख्य क्रिया है और हैं ये रंजक क्रिया है।
आज हम प्रेरणार्थक क्रिया क्या होते हैं ये समझने वाले हैं। प्रेरणार्थक क्रियाएं ऐसी क्रियाएं होती है, क्रियाएं मतलब वर्ब्स। हमें ऐसी क्रियाओं से पता चलता है कि उस वाक्य का कर्ता, कर्ता मतलब सब्जेक्ट, उस वाक्य का कर्ता स्वयं कोई कार्य नहीं करता है तो किसी और से करवाता है या किसी और को कार्य करने की, काम करने की प्रेरणा देता है, और ऐसी क्रियाओं को प्रेरणार्थक क्रियाएं कहते हैं, जैसे करवाना, कटवाना, लिखवाना, सुनाना इत्यादि।
मालिक नौकर से काम करवाता है। इस वाक्य में दो कर्ता है, दो सब्जेक्ट हैं। पहला कर्ता है मालिक और दूसरा कर्ता है नौकर। इस वाक्य को देखने के बाद हम समझते हैं कि इस वाक्य में काम नौकर करता है, लेकिन इस वाक्य का कर्ता मालिक है। वह अपने नौकर को काम करने के लिए प्रेरित कर रहा है या प्रेरणा दे रहा है, इंस्पायर कर रहा है। तो यह वाक्य प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। इसमें करवाता यह शब्द प्रेरणार्थक क्रिया है। अगला उदाहरण है, दीपक सभी को गाना सुनाता है। मैंने डाकिए से पत्र पढ़वाया। यहाँ तीनों वाक्यों में करवाता, सुनाता, पढ़वाया ये तीन प्रेरणार्थक क्रियाएं हैं। अब हम प्रेरणार्थक क्रिया के भेद देखते हैं। प्रेरणार्थक क्रिया के दो भेद हैं, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया क्या है? क्रिया का वह रूप जिसमें कर्ता स्वयं भी कार्य में सम्मिलित होता हुआ कार्य करने की प्रेरणा देता है, तो क्रिया के उस रूप को प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। यहाँ एक उदाहरण लिखा है, किशोर सबको गाना सुनाता है। इस वाक्य में कर्ता है किशोर। गाना किसके द्वारा सुनाया जा रहा है? तो किशोर के द्वारा सुनाया जा रहा है। और सुनने का काम कौन कर रहा है? जो भी अन्य व्यक्ति हैं वो गाना सुनने का काम कर रहे हैं। तो इस वाक्य में कर्ता खुद कार्य करने में, काम करने में इन्वॉल्व हो रहा है और दूसरे लोगों को सुनने की प्रेरणा दे रहा है। तो यहाँ प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। प्रथम प्रेरणार्थक क्रियाओं में सुनाता, पढ़ाता, सिखाता, उठाता, इस टाइप की क्रियाएं आएंगी। क्रिया का वह रूप जिसमें कर्ता स्वयं कार्य न करके दूसरों को कार्य करने की प्रेरणा देता है, उसे द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। श्याम अध्यापक से बच्चों को पाठ पढ़वाता है। इस वाक्य में श्याम बच्चों को पढ़ाने का काम स्वयं नहीं कर रहा है, वो खुद नहीं कर रहा है, तो वो अध्यापक को काम करने की, पाठ पढ़ाने की प्रेरणा दे रहा है। इस वाक्य में पढ़वाता यह द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया है। प्रेरणार्थक क्रिया के दो प्रेरक होते हैं। प्रेरक मतलब इंस्पिरेशन, दो टाइप के इंस्पिरेशन होते हैं। रिंग मास्टर ने जानवरों से करतब करवाए। पहला टाइप है प्रेरक कर्ता। जो किसी और को प्रेरणा देता है उसे प्रेरक कर्ता कहते हैं।
रिंग मास्टर स्वयं या खुद करतब नहीं कर रहा है तो वो जानवरों को करतब करने की प्रेरणा देता है। तो जो किसी और को प्रेरणा देता है उसे प्रेरक कर्ता कहते हैं। दूसरा है प्रेरित कर्ता। जो प्रेरणा लेता है, जो इंस्पायर होता है, उसे प्रेरित कर्ता कहते हैं। जैसे इस वाक्य में जानवर प्रेरित करता है, जानवर रिंग मास्टर से कार्य करने की प्रेरणा लेते हैं। तो जो इंस्पायर करता है वो प्रेरक करता है, और जो इंस्पिरेशन लेता है या इंस्पायर होता है वो प्रेरित कर्ता कहलाते हैं।